पस्चिन की दुनिया को प्रकृती ने एक ऐसा उपहार दिया है जो हजारों सालों से लंबी उम्र और सुन्दरता का सीप्रिट बना हुआ है जैसे भारत में नीम, तुलसी, आमला, हल्दी, पीपल ही पैसे यॉरप में अकेला ओलिफ प्राचीन ग्रीक की सेहत और लंबी उम्र का रास यही ओलिब और है स्पेन, आस्ट्रिया, फ्रांस, रोम और क्लासिकल ग्रीक के युद्धाओं की ताकत का राज यही ओलिब और है यॉरप की लोगों की सुन्दरता का राज भी यही ओलिब और है और अब यह ओलिब और यानी जैतून का तेल पूरी दुनिया की पहली पसंद बना हुआ है एक समय था जब ओलिब ओलिब केवल संपन लोगों की ही पहुँच में था लेकिन अब ओलिब दुनिया के हर आदमे की पहुँच में है और उसका कारण है इसके अध्भुत गुण इसके गुणों की बजह से पस्चिम में जैतून को बहुत पवित्र माना जाता है इस तेल के प्रियोग से अपनी ताकत और प्रजनन शक्ती बढ़ाते थे ये उम्र को रोकने और जवान बने रहने का एक सीक्रिट था युनान, मिस्र और रोम के राजपरिवारों की खूबसूरत महिलाएं इस सीक्रिट को जानती थी और इसका प्रियोग करती थी ओलिव ओल के महत्व का अंदाजा आप इस से लगा सकते हैं कि प्राचीन ओलम्पिक की मशाल ओलिव के तेल से ही जलाई जाती थी ये तो ओलिव ओल के वो गुण हैं जिन से प्राचीन दुनिया पर रिचित थी लेकिन वर्तमान समय में जब ओलिव के फाइदे निकल कर सामने आए तो ये दुनिया का सबसे अद्बुत तेल साबित हुआ ओलिव ओल में प्राचुर मात्रा में स्वास्ति वर्धक मोनुसाचुरेटेड फाट्स और ओमीगा फाट्स होते हैं साथ में ओलियक आसिट्स होते हैं जिससे कैंसर से लड़ने में मदद बिलती है जैतून की तेल में प्रचुर एंटी ओक्सिडेंट्स होते हैं जो क्रॉनिक डिजीजिस, हाई कॉलेस्ट्रॉल और हिर्दे रोगों से बचाव में मदद करते हैं इसमें हाई इंफ्लामेट्री एफेक्स होते हैं इस तेल के प्रियोग से हिर्दे आगहात की संभावनाओं को कम करने में मदद मिलती है साथ ही ये ब्लड प्रेशर को नियंतृत करने में मदद करता है सबसे खास बात ये है कि ओलिव ओल के सेवन से ना तो बजन बढ़ता है ना ही मोटापा ये दिमाग को स्वस्थ रखने में सहायक होता है जिससे भूलने की बिमारी अलजाइमर्स को ठीक करने में काफी मदद मिलती है ओलिव ओल का निरंतर सेवन जहां टाइब टू डाइबटीज को रोकने में मदद करता है वहीं इस तेल में आर्थराइटस से लड़ने की भी अदबुत क्षमता होती है साथ ही इसमें एंटि बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है जिससे ये तेल स्वास्ते के साथ साथ सुन्दर्दा के लिए भी बहुत उप्योगी है ओलिव ओल का त्वचा पर फ्रेयोग इसे यूवी किरनों से बचाता है यानि ये नाचरल सन प्रोटेक्शन की तरह काम करता है इसमें विटामिन A, D, E और K मिलता है जिससे त्वचा की सुन्दर्ता तो बढ़ती ही है साथ ही ये बालों और त्वचा को naturally moisturize करता है जिससे त्वचा और बालों की प्राकृतिक नमें भी बनी रहती है olive oil को जहां scrubber में मिलाकर लगाने से त्वचा की dead skin उतरती है बहीं इससे मेकप भी बहुत आसानी से रिमूव होता है महिलाई इसके तेल को फेस मास में भी प्रयोग करती है क्योंकि इसको स्किन पर लगाने से जुर्रियां कम होती हैं और दाग धब्बे भी मिट जाते हैं तो कुल मिलाकर ओलिव ओलिव अंदरोनी और बाहरी स्वास्थ्य दोनों के लिए बहुत ही फायदेमंद है जिसकी वज़ह से इसे हमेशा से ब्यूटी सीक्रेट माना जाता है ओलिव ओलिव को कच्चा या पकाकर दोनों ही तहे से खाया जा सकता है यही वज़ा है कि olive oil आज पूरी दुनिया में पहली पसंद बना हुआ है यह तेल olive के फल से प्राप्थ होता है जो केवल यूरोप में ही पैदा होता है लेकिन साल 2007 में तदकालीन गुजरात के मुख्यमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और राजस्थान की माननिय मुख्यमंत्री वसंद्रा राजे olive को पहली बार इस्राइल से भारत लाई और आज भारत के राजस्थान प्रांथ में olive पैदा हो रहा है दुनिया में तीन तरह की qualities का olive oil मिलता है पहला पोमेस olive oil यानि सबसे कमतर quality का तेल दूसरा virgin olive oil यानि पोमेस से बहतर और तीसरा सरवश्रेष्ट olive oil यानि extra virgin olive oil और भारत में यही दुनिया का सबसे best olive oil यानि extra virgin olive oil का ही उत्पादन हो रहा है एक वक्त था जब olive oil योरोप से पूरी दुनिया में जाता था लेकिन आज भारत में direct selling की leading company olive tree ventures ने olive life के नाम से भारत का पहला extra virgin olive oil लौँच किया है जो हर एक भारतिय के लिए गर्व की बात है और यही कारण है कि अब olive केवल समपन लोगों का शौक नहीं है बलकि आम आदमी के जीवन का भी हिस्सा बन गया है और olive life का olive oil आज दुनिया के सबसे पसंदीदा ब्रांड्स में से एक बना हुआ है from the house of olive tree ventures India's first produced extra virgin olive oil olive life सर्वे भावन्तु सुखी नह, सर्वे संतु निरामया exclusively brought to you by olive tree ventures private limited nutrition and prosperity for all abroad कर दो ग्हामया के फाव करते है यू पहँा है बलकि मेंस स्थी है